Hello everyone, welcome on my channel. जैसा आप सभी को पता है कि राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा का जो डेट रखा गया है वो 22 जनवरी 2024 रखा गया है। तो आज के वीडियो में हम राम मंदिर के बारे में जितने भी फैक्ट्स हैं उसको कवर करेंगे। मैं आपको पूरी हिस्ट्री बताऊंगा। चंद्रगुप्त मौर्य ने जब वहां पे अयोध्या में राम मंदिर बनवाया था तब से लेके 2024 तक क्या-क्या घटनाएं घटी राम मंदिर को लेकर, वो सारे फैक्ट्स को मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। इस वीडियो में मैं जो रामलला का आइडल बना है उसको किसने बनाया है, उसका हाइट, वेट और वो किस पत्थर से बना है, ये सारे फैक्ट्स मैं कवर करूंगा। और 22 जनवरी को ही क्यों जो प्राण प्रतिष्ठा का डेट है वो रखा गया है उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो और ये वीडियो जो है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अभी जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे क्वेश्चन आपके अपकमिंग एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेंगे। तो सारे फैक्ट्स को मैं इस वीडियो में कवर करूंगा, सो आप इस वीडियो को पूरा देखना। और इससे रिलेटेड जो PDF होगा मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उसको डाउनलोड कर लीजिएगा और उसको रिवाइज करते रहिएगा। तो बिना देर किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं राम मंदिर के फैक्ट्स के बारे में। तो टोटल एलोकेटेड एरिया, जो टोटल एरिया एलोकेट है राम मंदिर का वो कितना है, 70 एकड़ का है। और उसमें जो है मेन मंदिर का जो एरिया है वो कितना है, तो वो है 2.7 एकर्स। तो ये ध्यान रखिएगा, 70 एकड़ जो है पूरा एरिया है मंदिर का, आसपास का जो सराउंडिंग है सब मिला के, और मेन मंदिर जहां बना हुआ है उसका एरिया है 2.7 एकर्स। राम मंदिर के कंस्ट्रक्शन में जो कॉस्ट आया है वो लगभग 18,000 करोड़ का जो है पूरा खर्च आया है इसको बनाने में। और जैसा आपको पता ही है कि लोकेशन जो है राम मंदिर का कहाँ पे है, तो अयोध्या में है, जो कि उत्तर प्रदेश में है। और कंस्ट्रक्शन जो है इसका स्टार्ट किया गया था 2019 में। और आर्किटेक्ट कौन है राम मंदिर के, तो आर्किटेक्ट है सोमपुरा फैमिली, एक फैमिली है सोमपुरा फैमिली, वो इसके आर्किटेक्ट है राम मंदिर के। उसके बाद है जो मेन डाइटी है इसमें वो कौन है, लॉर्ड राम है। और ये जो है गर्भगृह में इनको स्थापित किया जाएगा। कंस्ट्रक्शन कंपनी, किस कंपनी ने राम मंदिर को बनाया, तो है Larsen and Toubro, L and T ने इसको बनाया है। और एक मजेदार चीज है कि इन्होंने जो है फ्री में ये कंस्ट्रक्शन किया है लार्सन एंड टर्बो ने, ये भी आप ध्यान रखिएगा, कोई पैसा इन्होंने चार्ज नहीं किया है। और जो जनरल सेक्रेटरी हैं श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट के, वो कौन है, तो वो है चंपत राय। ये नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, इसको ध्यान रखिएगा कि चंपत राय जो हैं वो श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट के जनरल सेक्रेटरी हैं। और इनॉग्रेशन डेट यानी प्राण प्रतिष्ठा का जो डेट रखा गया है आप सभी को पता है 22 जनवरी 2024 रखा गया है। और ये क्यों रखा गया है ये डेट प्राण प्रतिष्ठा के लिए, ये मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा कि इसी डेट को क्यों चुना गया है। और जैसा आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं ये हैं चंपत राय जी।
अब हम देख लेते हैं राम मंदिर के हिस्ट्री के बारे में, इसका इतिहास। तो 100 बीसी में ऐसा बिलीव किया जाता है कि एम्परर चंद्रगुप्त मौर्य, इन्होंने जो है ग्रांड टेंपल बनवाया था कहाँ पे? अयोध्या में, और वो राम मंदिर था। और ये जो चंद्रगुप्त मौर्य हैं, ये मौर्य वंश के काफी प्रभावशाली राजा रहे थे और इन्होंने ही ये मंदिर अयोध्या में बनवाया था। उसके बाद 1528 में ऐसा माना जाता है कि मीर बाकी जो जनरल था मुगल रूलर बाबर का, उसने राम मंदिर को डिमोलिश कर दिया था और वहां पे इसने मस्जिद बना दिया था। उसके बाद अठारह सौ तिरपन में क्या हुआ कि जो संत थे, पुजारी लोग थे, उन्होंने अपनी आवाज उठाई कि वहां पे जो है टेम्पल था। तो उस समय ब्रिटिशर्स ने क्या किया कि वो जो डिस्प्यूटेड एरिया था, क्योंकि मुस्लिम कह रहे थे कि यहाँ पे मस्जिद था और हिंदू कह रहे थे कि यहाँ पे पहले मंदिर था जिसको तोड़ के मस्जिद बनाया गया है, तो ब्रिटिश ने क्या किया कि वो जो डिस्प्यूटेड साइट था उसको दोनों में डिवाइड कर दिया, हिंदू और मुस्लिम में। बोला कि भैया कुछ पार्ट आप रख लो, कुछ पार्ट इनको दे दो। उसके बाद 1859 में क्या हुआ कि हिंदू को वहां पे अलाउ कर दिया गया वर्शिप करने के लिए आउटसाइड द कॉम्प्लेक्स, और मुस्लिम को परमिट कर दिया गया कि आप वहां पे नमाज ऑफर कर सकते हैं। जो एरिया डिवाइड हुआ तो हिंदू को एक तरफ एरिया दे दिया गया, एक तरफ मुस्लिम को दे दिया गया और बोला गया है कि भैया आप पूजा कीजिए और इधर आप जो है आप नमाज अपना ऑफर कर सकते हैं। उसके बाद जो है 1949 में क्या हुआ कि क्लेम किया गया कि रामलला का आइडल जो है वो डोम जो बना हुआ है वहां पे मस्जिद का, उसके नीचे रामलला का आइडल जो है वो है। तो उसमें क्या हुआ कि डिस्प्यूट हो गया और डिस्प्यूट जो है काफी ज्यादा बढ़ने लगा। तो उसमें डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने, उस समय का जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट था, उसने जो है प्रीमिसेस को लॉक एंड की में रख दिया, यानी बंद कर दिया प्रीमिसेस को कि ज़्यादा जो है डिस्प्यूट बढ़े, इससे अच्छा है कि इसको बंद कर देते हैं। तो ये घटना जो है 1949 में हुई। उसके बाद 1950 में जो है पहला टाइटल सूट फाइल किया गया गोपाल सिंह विशहरद और रामचंद्र परमहंस के द्वारा। आस्किंग क्या मांग रहे थे वो कि भैया हमें वहां पे पूजा करने का अधिकार दो, हम वहां पे पूजा करेंगे स्थान जन्मभूमि में। और इस पिक्चर में देखिए, ये है गोपाल सिंह विशहरद और ये है रामचंद्र परमहंस। इन दोनों ने सूट फाइल किया कि हमें वहां पे अलाउ किया जाए पूजा करने के लिए। ये घटना 1950 की है। उसके बाद जो है 1961 में क्या हुआ कि सुन्नी वक्फ बोर्ड ने भी एक फाइल किया पिटीशन, और इसमें इन्होंने जो डिस्प्यूटेड साइट और जो सराउंडिंग एरिया है उसको इन्होंने क्लेम किया कि ये एरिया जो है पूरा ये हमारा है। तो ये सुन्नी वक्फ बोर्ड के द्वारा 1961 में ये फाइल किया गया पिटीशन। उसके बाद 1986 में क्या हुआ कि उस समय के प्राइम मिनिस्टर जो थे राजीव गांधी, उन्होंने मंदिर का जो लॉक था उसको खोल दिया।
फिर जो है 1990 में क्या अपडेट हुआ? बीजेपी के एल के आडवाणी जो थे, उन्होंने एक नेशन वाइड रथ यात्रा जो है वो निकाला। और इसमें जो है क्या हुआ रथ यात्रा में कि जो कार सेवक थे उन पे गोलियाँ चलाई गई, फायरिंग हो गई। ये घटना है 1990 की। उसके बाद उन्नीस में कार सेवक्स ने क्या किया कि जो स्ट्रक्चर बना हुआ था वहाँ पे इसका मस्जिद का, उन्होंने 6 दिसंबर उन्नीस को वो स्ट्रक्चर को डिमोलिश कर दिया। उसके बाद ये एरिया जो है डिस्प्यूटेड रहा और इस पे जो है केस चलता रहा। और 2002 में एक इलाहाबाद हाई कोर्ट का एक डिसीज़न आया कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ये कहा कि ये पता लगाइए एएसआई से, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ़ इंडिया से, कि वहाँ पे राम मंदिर जो है वो एग्जिस्ट करता था कि नहीं करता था, कि वहाँ जो भी फैक्ट्स हैं ज़मीन खुदाई करके या जैसे भी आप पता लगाइए कि वहाँ पहले मंदिर था कि नहीं था। तो ये 2002 में इलाहाबाद का डिसीज़न आया। और उसके बाद जो है एएसआई ने अपना काम वहाँ पे किया और 2010 में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक और डिसीज़न दिया और इसमें जो है उसने डिस्प्यूटेड लैंड को तीन भागों में बांट दिया। और वो किस किस को दिया? तो वक्फ बोर्ड को दे दिया, निर्मोही अखाड़ा को और रामलला को। वो जितना डिस्प्यूटेड ज़मीन था उसको तीन भाग में डिवाइड कर दिया गया। उसके बाद 2019 में जो है एक ग्राउंड ब्रेकिंग डिसीज़न दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और इसमें जो है जितना भी डिस्प्यूटेड लैंड था, जो तीनों को बांटा गया था, वक्फ बोर्ड को, रामलला को और निर्मोही अखाड़ा को, वो सारा डिस्प्यूटेड ज़मीन जो है रामलला को दे दिया गया। और ये डिसीज़न 9 नवंबर 2019 को आया। और इसमें जो है सुप्रीम कोर्ट ने यह भी एक डिसीज़न दिया कि मुस्लिम्स को जो है अल्टरनेट लोकेशन पे पाँच एकड़ लैंड जो है वो दिया जाए मस्जिद के लिए। और उस समय जो चीफ जस्टिस थे वो कौन थे? तो वो थे रंजन गोगोई। ये भी ध्यान रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है ये चीफ जस्टिस कौन थे। फिर 2020 में 5 अगस्त को पीएम नरेंद्र मोदी ने भूमि पूजन किया राम टेंपल का, कहाँ पे? अयोध्या में। और अब जो है इंतजार खत्म हो गया और 22 जनवरी 2024 को जो है रामलला का प्राण प्रतिष्ठा होगा सेरेमनी, कहाँ पे? अयोध्या में, राम टेंपल में। तो ये जो थी पूरी हिस्ट्री थी राम मंदिर की, शुरू से जब से वो राम मंदिर बना था 100 बीसी से लेके आज तक की, तो ये पूरा हिस्ट्री को मैंने ब्रीफ में आपको समझा दिया। अब आगे देखिए, अब रामलला का जो आइडल स्टैचू बना है उसके बारे में कुछ फैक्ट्स हम जान लेते हैं। तो ये जो रामलला का स्टैचू बना है ये बताते हैं कि एक थ्री बिलियन ईयर पुराना ओल्ड ब्लैक रॉक से ये बना है। काले पत्थर की ये मूर्ति है जो कि तीन बिलियन ईयर पुराना है। और ये जो आइडल है रामलला का, ये कार्व किया गया है, बनाया गया है किसके द्वारा? तो अरुण योगी राज हैं, इनके द्वारा ये बनाया गया है, जो कि मैसूर के एक बहुत ही जाने माने स्कल्पचर हैं। तो इनका नाम भी ध्यान रखिएगा कि किसने इसको कार्व किया है, तो वो है अरुण योगी राज। और इस आइडल में जो है विष्णु के जो दस अवतार हैं, वो दसों अवतार को डिटेल रूप में अच्छे से इसमें दिखाया गया है।
और इस मूर्ति में लॉर्ड राम को जो है as a five years old boy, पाँच साल का बच्चा का रूप इसमें दिया गया है कि जब वो पाँच साल के बच्चे थे तब वो कैसे दिखते थे। उसके बाद मैंने आपको बता दिया कि ये जो मूर्ति बना है एक सिंगल ब्लैक स्टोन है, उसी को जो है कार्व करके इसे बनाया गया है। और ये जो लोटस नीचे नजर आ रहा है ना, ये भी जो है उसी स्टोन का पार्ट है, ये अलग से इसमें नहीं लगाया गया है। ये पूरा एक स्टोन था, उसी को काट काट के ऐसा मूर्ति जो है डिजाइन किया गया है अरुण योगीराज के द्वारा। और इसका जो वेट है वो है 150 से 200 केजी लगभग इसका वेट है। और इसका हाइट है 4.24 फीट और इंच में कहें तो इक्यावन इंच, और विड्थ है इसका 3 फीट का, इसकी चौड़ाई जो है वो 3 फीट है यहाँ से यहाँ तक की। उसके बाद जो मूर्ति का साइज और जहाँ पे ये रखा जाएगा उसको इस तरह से प्लान किया गया है कि हर एक साल रामनवमी के दिन जो सन है उनके ऊपर डायरेक्टली उनके फोरहेड के ऊपर जो है वो साइन करेंगे। तो साइंटिफिकली भी जो है काफ़ी चीज़ देखा गया है इस मूर्ति को बनाने में। और ये देखिए, ये हैं अरुण योगीराज, ये जो पिक्चर में आपको दिख रहे हैं, इन्होंने काफ़ी अच्छी अच्छी मूर्तियां बनाई हैं। आगे है कि 22 जनवरी 2024 को ही क्यों प्राण प्रतिष्ठा का डेट जो है वो रखा गया है। तो देखिए, according to astrology three auspicious yoga are being formed on 22 जनवरी 24। तीन जो है शुभ योग जो है वो 22 जनवरी को फॉर्म हो रहे हैं। कौन कौन? सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग और रवि योग। ये तीनों योग जो हैं इस दिन जो है फॉर्म हो रहे हैं। तो पहला रीजन तो ये है। दूसरा देखिए, अकॉर्डिंग टू हिंदू कैलेंडर जनवरी 22 जो है ना वो द्वादशी डेट है शुक्ल पक्ष का, पौष महीना का। और ये जो डेट है वो टाइम है किसका? मृगशिरा नक्षत्र और योग ब्रह्मा का। और इंद्र योग जो है 22 जनवरी को स्टार्ट होगा 8:47 ए एम, आठ बज के सैंतालीस मिनट पे। तो इतने सारे शुभ चीजें हैं 22 जनवरी को, और भी हैं देखिए आगे। Karma Dwadashi will be celebrated on January 22। Karma Dwadashi जो है 22 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। और इस दिन ऐसा विश्वास किया जाता है कि लॉर्ड विष्णु ने जो है एक टोटवाइज यानी कि कछुए का अवतार लिया था और हेल्प किया था चर्निंग द ओशियन, यानी ओशियन समुद्र का जो मंथन हुआ था ना उसमें इन्होंने हेल्प किया था लॉर्ड विष्णु ने। इस देखिए इस पिक्चर में इन्होंने जो है ये टोटवाइज का क्या लिया है, अवतार लिया है और इसी के ऊपर जो है समुद्र मंथन किया गया था। तो ऐसा बिलीव किया जाता है कि ये कर्म द्वादशी के दिन ही ऐसा हुआ था और ये जनवरी 22 को पड़ रहा है। और श्री राम जो हैं वो किसके अवतार हैं? विष्णु के ही अवतार हैं, तो इसलिए भी ये डेट इंपॉर्टेंट है 22 जनवरी। तो ये सारे रीजन हैं जो प्राण प्रतिष्ठा का डेट 22 जनवरी रखा गया है। उसके बाद जो है रामलला का जो आइडल जो इंस्टॉल होगा यानी गर्भगृह में जो उन्हें स्थापित किया जाएगा उसका टाइम रहेगा बारह बज के उनतीस मिनट आठ सेकेंड से लेके बारह बज के तीस मिनट बत्तीस सेकेंड तक, यानी कि इस चौरासी सेकेंड में ही रामलला का आइडल को स्थापित किया जाएगा। और उसके बाद जो है महापूजा और महाआरती किया जाएगा। और रामलला को काजल कौन लगाएंगे? तो हमारे PM prime minister Narendra Modi लगाएंगे।
तो राम मंदिर से रिलेटेड जितने भी फैक्ट्स थे सारे को मैंने इस वीडियो में कवर कर दिया है। होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो आप जय श्री राम जो है वो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए और इससे रिलेटेड जो PDF है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल ही दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.